SS और BJP, एक तरफ गांदी जी, दूसरे तरफ गोट से ये बहिया इनकों दिखाई नहीं दे रहा है बहिया प्रेस वाले थोड़े नीचे हो जाएं तो लोगों को दिखे बात सही है, क्योंकि प्रेस वाले हमारी मीटिंग तो दिखाएंगे ही नहीं तो एक तरफ गांदी जी, दूसरी तरफ गोट से एक तरफ नफरत और हिंसा, अहंकार और दूसरी तरफ महबत, आदर, भाईचारा अब देखिए, जहां भी ये जाते हैं, नफरत फैलाते हैं, गुस्सा पैदा करते हैं, अब हुआ क्या? अब मध्यप्रदेश में, मध्यप्रदेश का युवा, मध्यप्रदेश का किसान, इनसे नफरत करने लग गया है जो उन्होंने जन्ता के साथ किया, अब जन्ता उनके साथ कर रही है और इसलिए, हमने ये साथ यात्राएं, जन अक्रोश यात्राएं, मध्यप्रदेश में निकाली है इससे पहले, भारत चोड़ो यात्रा में, कन्या कुमारी से हम कश्मीर तक चले और मध्यप्रदेश से पैदल निकले कमलनाथ जी कितने किलोमेटर चले थे हम यहाँ नहीं नहीं, मध्यप्रदेश में तोटल कितने चले थे नहीं, नहीं, यात्रा कितने किलोमेटर चली थे लगदग 180 किलोमेटर यह देखे, 370 किलोमेटर हमारी यात्रा मध्यप्रदेश में चली थे किसानों से मिले, युवाओं से मिले, माताएं बहनों से मिले मुझे सिर्फ दो-तीन बाते कहीं सबसे पहले, मध्यप्रदेश हिंदुस्तान में भरष्टचार का सेंटर है एपी सेंटर है और जितनी जितना भरष्टचार बीजेपी के लोगों ने मध्यप्रदेश में किया है पुरे देश में यह नहीं किया है बच्चों के फंड्स, मिट्डे मील के फंड्स, स्कूल यूनिफॉर्म के फंड्स चोरी किये महाकाल कॉरिडॉर में बीजेपी ने पैसा चोरी किया वियापम स्कैम को आप सब जानते हो एक करोर युवाओ को इन्होंने नुकसान पहुंचाया MBBS की सीट्स बेची जाती हैं और पेपर लिग किये जाते हैं ये इनका राज है दूसरी बाग किसानों ने अपनी बाग बताई किसानों ने कहा और यहां आप सोया भी नुगाते हो आप इसको सबसे अच्छी तरह समझोगे कि हमें मद्यप्रदेश की सरकार सही दाम नहीं देती है अब आप जाईए चतिस गड़ में जाईए पास जाईए दूर नहीं है चतिस गड़ जाईए और चतिस गड़ के किसी भी किसान से आप पूछिए चतिस गड़ में धान के लिए किसानों को कितना पैसा मिलता है कॉंग्रेस की सरकार कितना पैसा देती है हमने वाइदा किया था दो हजार पांच सो रुपए धान के लिए दिये जाएंगे और चतिस गड़ में जो हमने वाइदा किया वो हमने वाइदा पूरा करके दिखा दिया नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए जूस 24